अपने स्वरूप को या आत्मन को, अंतरात्मा को साक्षी भाव से कैसे हम धीरे धीरे अनुभव करें। डायरेक्ट अनुभव में नहीं आएगा, इसके लिए आपको दृष्टांत को लेना होगा और इसीलिए ध्यान के माध्यम से विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाएँ बताई जाती हैं। अभी हम दूसरी प्रक्रिया को बता रहे हैं कि इस प्रकार आप विचार करेंगे, जब भी आपको समय हो, मुख्य रूप से प्रातःकाल स्नान के बाद में जब आप मंदिर में बैठे रहते हैं अपने ध्यान कक्ष में, उस समय में आप इसका बार बार अभ्यास करें। अब हम दूसरी प्रक्रिया बता रहे हैं, जैसे कि सिनेमा घर में सामने पर्दा है, सफ़ेद है, अनासक्त है, सर्वव्यापी है, जो फिल्म आती है पूरा संसार फिल्म का उस पर्दे पर आ जाता है, यानी कि पूरा का पूरा वो एकत्र कर लेता है। इसे कहते हैं सत्य, कि वो सत्य है, सर्वव्यापी है, चैतन्य है। वो प्रकाश जो पीछे से जहाँ पर प्रोजेक्टर है, जो फिल्म चलती है उसके पीछे जो लाइट है वो सफ़ेद प्रकाश आपका चैतन्य स्वरूप है। अब वो भी शांत है, वो भी शांत है, तो तीसरा उसका नाम हो गया सत, चित और आनंद स्वरूप। यहाँ पर तो हम पर्दे को अलग ले रहे हैं, प्रकाश को अलग ले रहे हैं, लेकिन वो जो अंतरात्मा है या परमात्मा है वो तीनों एक ही है। अगर वो सत्य है वो चैतन्य भी है, प्योर कॉन्शियसनेस। अगर वो चैतन्य है तो आनंद स्वरूप ही है। तो आप आँखें बंद करके या विचार में आप अगर आप मग्न हो जाएं तो उसमें में आप देखेंगे कि जब फिल्म नहीं चल रही है तो उस समय में पर्दा शांत भाव से स्थिर है, प्रकाश भी अपने सफ़ेद प्रकाश को फैला रहा है और वो पर्दे पर गिर रहा है। लेकिन जैसे ही वो जो फिल्म है, फिल्म कौन सी होती है, स्टिल होती है, रुकी होती है वो, और एक सेकंड में जब 16 बार वो फिल्म आपकी जो रील अगर खिसकती है तो ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे कि एक जीवंत कहानी आपके पर्दे पर आ चुकी होगी। जैसे पर्दा उसमें संलग्न हो गया होगा उस कहानी में, चाहे वो ट्रेजेडी हो, चाहे कॉमेडी हो, चाहे सुख हो या दुख हो। और प्रकाश भी ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे कि वो उस फिल्म से संलग्न होकर करके अपने आप को भूल चुका है और पूरा का उसमें जो वो उसमें अनेक प्रकार की जो कथाएं हैं, जो उसमें कहानी चल रही है, जन्म से लेकर के मृत्यु तक पूरा का पूरा जैसे कि उसमें वो डूब चुका है। लेकिन और साथ में जो फिल्म हॉल में बैठे वाले बैठे होते हैं बहुत से लोग, वो उस उस फिल्म में उस समय में प्रकाश के प्रति अनभिज्ञ हो जाते हैं। उन्हें पता ही नहीं होता कि प्रकाश पीछे है और ये रील घूम रही है, और पर्दे को भी भूल जाते हैं। उसमें में वो उसमें पूरा का पूरा डूब जाते हैं और तीन घंटे की जो उसमें स्टोरी है वो पूरा का पूरा उनके लिए अनेक प्रकार के सुख दुख का कारण बन जाता है। कभी सुखी होते हैं, कभी दुखी होते हैं, जो भी है, ट्रेजेडी है, कॉमेडी है। लेकिन इस समय भी जो पर्दा है सबको थाम, थामते हुए भी पर्दा इससे अनासक्त है। और जो प्रकाश है पीछे, जो प्रोजेक्टर के पीछे जो प्रकाश है, वो प्रकाश भी पूरा वो अभी वो भी दृष्टादिक केवल है, अगर गौर करेंगे तो हम। क्योंकि अगर उस पर्दे पर, अगर वो पर्दा उससे संलग्न हो जाता या प्रकाश संलग्न हो जाता तो फिल्म के बाद में आपको पर्दा नहीं मिलता। पर्दा बोलता है मुझमें आग लग गई है, मुझमें अच्छा हो रहा है, मुझमें भला हुआ है, पर्दा अपने आप को सुख दुख में डुबा देता। वैसी लाइट भी जो पीछे का प्रकाश है वो भी कहता कि नहीं, मेरे को बड़े बड़े दुखों का मुझ मैंने सामना किया है। लेकिन इसमें आप देखेंगे तो दोनों दृष्टा हैं, केवल साक्षी भाव हैं। पर्दा भी साक्षी है, सबको थामे हुए भर भी वो साक्षी भाव है, और सूरज भी सब में संलग्न होते हुए भी सूरज क्या है, साक्षी है, विटनेस है, अलिपायमान है दोनों, यानी अंतरात्मा जो है वो अलिपायमान है। और सिनेमा समाप्त होने के बाद में पर्दा का जो उसका स्वरूप था उसी स्वरूप में स्थित है, उसमें कोई भी कुछ भी आ, हलचल नहीं हुई है, न तो उसमें जो प्रकाश है उसमें कुछ भी कोई फर्क पड़ा है। ठीक इसी प्रकार से अंतरात्मा वो प्रकाश स्वरूप है, चैतन्य स्वरूप है, और वो आनंद स्वरूप है, और वो सत्य स्वरूप है। अंतरात्मा के प्रकाश से, वो चैतन्य से आपकी बुद्धि में जब प्रकाश पड़ता है तो आपकी बुद्धि कार्य करती है। बुद्धि अनेक प्रकार के उसमें निर्णय लेना है, जो भी है बुद्धि का जो कार्य है वो वो करती है। लेकिन अंतरात्मा जो है आपका वो प्रकाश उसको दे रहा है, वो उससे अलिपायमान है। ठीक उसी तरह से जैसे कि वो पर्दा और प्रकाश है। मन कार्य करता है, अनेक प्रकार की भावनाएं उत्पन्न होती हैं। इसमें भी वही जो मन की जो रील है उसमें, क्योंकि मन क्या है, एक प्रकार की फिल्म है वो भी, और मन भी एक प्रकार की जो स्टिल फिल्म है वो जब घूमती है वो डिवाइन प्लेन में, तो ऐसा प्रतीत होता है कि जो अंतरात्मा का प्रकाश है उसमें संलग्न हो चुका है, और पर्दा रूपी जो चैतन्य जो सत्य स्वरूप है वो उसमें संलग्न हो चुका है, जैसे कि वो सुखी दुखी हो गए हों। तो मन की भावनाएं में जो प्रकाश पड़ता है, जो मन मन की जो वृत्तियां हैं उनमें जो प्रकाश पड़ता है तब हमें अनुभव में आता है। प्राणों में प्रकाश पड़ेगा तो प्राण अपना कार्य करेंगे, इंद्रियों में अपना प्र, उनका प्रकाश पड़ेगा तो इंद्रियां अपना कार्य करेंगी, शरीर के विभिन्न रचनाओं में उनका प्रकाश पड़ेगा तो शरीर में अनेक प्रकार की जो केमिकल एक्टिविटीज होती हैं वो वो होने लगेंगी। इतना सब होने पर भी आपका जो अंतरात्मा है वो इन सबसे अनासक्त है। ये भावना को पकड़ें, अब उसी उसको पकड़ें पहले, सिनेमा का जो लाइट है और जो पर्दा है।
जैसे कि मानस पट पर आपके जो वृत्ति रूपी फ़िल्म है, वो निरंतर घूम रही है। और ये वृत्तियाँ तब तक घूमते रहेंगी जब तक कि वो इन, ये इन वृत्तियों को पूरी तरीके से रोक ना ले। चित्त वृत्ति निरोधा। और जैसे कि दो स्टिल फ़िल्म के बीच में थोड़ा गैप होता है और लेकिन वो गैप इतना कम रहता है कि वो एक जो सामान्य जन के माध्यम से वो गैप अनुभव में नहीं आता है और लगता है कि जैसे कि पूरी फ़िल्म चल रही है। उसी तरीके से दो वृत्तियों के के बीच में, दो थॉट वेव्स के माध्यम में जो रिक्त स्थान है, उसमें जो प्रकाश आता है, वो प्रकाश आत्मन का प्रकाश है। यानी एक विचार से अब दूसरे विचार में गए तो एक पॉज आता है हल्का सा, वो उसमें में आप शांत हो जाते हैं, वो आपका स्वरूप है। और इसके लिए धीरे धीरे आपको अभ्यास करने का प्रयत्न करना चाहिए।